मैं सुनिल शाकर, कास्टिंग डिरेक्टर तो आज हम बात करते हैं कि सही इंफोमेशन कैशे मिले आडिशन देने के बहुत सारे सीरियल्स होते हैं ठीक है, बहुत सारी फिल्में होती हैं राइट, बहुत सारी वैब सेरीज होती हैं तो सबसे पहले आप एक काम करो कि वो वैब सेरीज किस प्रोडक्शन हाऊस की है ठीक है, वो देखिए और उसके कास्टिंग किसने की है अक्टर बनने का सबसे आसान तरीका एवोर्ड विनिंग अक्टिंग गुरू वरेंदर राठोर का पेर्स सेलर, एक्टिंग मैथ़ड, स्विच ओन, स्विच ओफ आक्टिंग मैथड है इस कोर्स से सीख कर आप भी कुछ ही दिनों में एक बहतरीन आक्टर बन सकते हैं जिसे साबित करते हैं इसके अमेजिंग एमेज़ॉन और गूगल के रेटिंग और रिविउस स्विच ओन, स्विच ओफ आक्टिंग मैथड अभी तक का सबसे सरल और प्रभावी मैथड है जो आपके समय और महंगी फीज दोनों को बचाता है स्विच ओन, स्विच ओफ आक्टिंग मैथड कोर्स बुक आपको एमेज़ॉन फिलिपकार जॉइन फिल्म्स वेबसाइट पर एविलिबल है तो सबसे इंपोर्टेंट चीज आपको यह पता चलीगी कि हाँ वागई में यह कास्टिंग डिरेक्टर हैं सेरीज के तो हम उनसे कैसे पहुंचे जाएं तो आप सोसल मीडिया का सहरा लेकर यह मतलब इंस्ट्राग्रम पर अगर अगर अपने प्रजेक्ट के लिए आपको कॉल करके पुलाइंगे दूसरी चीज आते है कि audition की preparation कैसे होनी चाहिए मेल किया आपने और आपका लोग एक केरेक्टर के लिए गया और वो लोग फाइनल हुआ और जब वो लोग फाइनल हो जाता है तो उसके बाद आपको एक स्क्रिप भेजे जाती है यहा सबोज जैसे कि मैंने आपका किसी का म स्क्रिप जब मैं भेजूंगा तो में क्या है कि देखो एक होती है मोनोलॉक की स्क्रिप्ट और एक होती है कन्वजेशन वाली स्क्रिप्ट दो तरीके होती है जहां तक है कि टेलिवीजन में हमने देखा है कि वहां पर मोनोलॉक की स्क्रिप्ट दी जाती है और हम वैप कर आप फिल्म करते हैं तो उसमें हमको इक conversation script दी जाते है जिसमें कि बहुत aienie kreate करना पड़ता है जैसे कि खर का scene मां कर जबात कर रहे है पिताजी से बात कर रहा है भयन से बात हो रही हैना या दोस्तों से बात हो रही है तो हमारी जो team में से हमारे जो भी team member होता है तो वो आपको पूरा properly एक character के बारे बरीब देगा, बताएगा, ठीक है, उसका look क्या है, feel क्या है उस character का, बताने के बाद में, फिर आपको जो है ना, उसी तरीके का जो scene जिस तरीके से create किया है, तो मुझे जहां तक लगता है ना प्रॉप्स है, ठीक है, तो वो चीज को आप, मतलब करने के बाद में, तो आप एक scene create करके, अगर वो audition अगर आप करेंगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि उसमें क्या है ना, आपका एक acting का feel होता है वो निकल के सामने आएगा, जिस तरीके से आप एक, जैसे कि हमारे team से किसी करना है, यह spontaneous करना है, इसको spontaneous रखना है, बहुत ही मतलब सवाबिक character है यह, तो उस feel के साथ आप वो कर पाएंगे, लेकिन बशर्त है, लेकिन जो cues जो होंगे, जो cues होंगे, तो एक उसी feel का बंदा, अगर वो cues दे, तो बेटर रहता है, फीमेल के लिए, मैं आपको बता दू देखिए, इस time पे हमारी film industry पूरी transparent है, पारदर्शिता है, एक दम से, कहीं पे भी कोई भी कुछ भी गलत नहीं घर सकता, आज कल social media है, जैसे joint films हो गया, social media है, कि वहाँ आप देख सकते हैं, जैसे कि बहुत सारी बड़ी-बड़ी casting की companyya है, मैंने जैसे पहले उसमें बताय वह देखिए, देन भेजिए, ठीक है, तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोछ है कि लड़कियों के लिए कोई दिक्कत है, बिलकुल नहीं लगता, मुझे लगता, उनको बेधळक आना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप इंडेस्ट्री अंदर आना चाहते हैं, आपको एक स्क्रिप्ट दी, ठीक है, तैयारी कैसे करने है, स्क्रिप्ट दी, उसको दस तरीके से पढ़ो, दस तरीके से डेजाइन करो, मिलब जैसे अक्टर की डिजाइनिंग बहुत अच्छी होती है, वह अक्टर होता है, जैसे अब नवाज का एक्जामपल है, यह क्या बोलते है, मैथड में है, यह स्पॉंटेनियस है, वह भी एक अलग चीज होता है, लिकिन डिजाइनिंग बहुत इंपोर्टेंट है, अगर आपको एस अन एक्टर आना है, तो डिजाइन जितना आप अपने केरेक्टर को डिजाइन कर लोगे, अपने आपको उतना ही अगर अगर आपको अपने पहले, अगर आपको लगता है, एक बार मैं अपने हिसाब से भी करके देखूं के, एक आपके डिजाइनिंग होगी, और एक कास्टिंग डिरेक्टर जो कह रहा है, उस हिसाब से करिये, तो दोनों तरीके से अगर आपको करेंगी ना, तो कभी-क आप जो डिजाइन कर रहे हो खुछ से, वो सकते है, शायद वो बिल्कुल करेक्ट हो, दूसरी चीज में चीज क्या होता है, देखिए, ऑडिशन अगर आपको देना है, ठीक है, तो पूरे दिन में, एक अडिशन दीजेए यां, दो दीजे, पूरे दिन में, क्यूंकि इस बजब जो ऊठना है , leking मुझे को काई काई जाना है fak gust लेकिश लिजेख लीजिए और audition कहां सबसे इंपोटेंट है ।्समझ रही है जहां पे important on dition तो वह दीजिया कि यहीजिए कि दूसरी के लिए तुरंट का चल दिया हो कभी-धि क्या होता भी घराब होगा फिर दूसरी जगे पर आप जाओगे ठीक है तो वहां पे भी रहेगा यार उदर भी ओडिशन चल रहा है उस प्रडक्शन में चल रहा है वहां पे भी मुने को जाना है नहीं आप पूरे दिन में एक दीजिए लेकिन अच्छे से दीजे पूरी तैयारी के स अगर आपको वाकई में अक्टर बनाना तो एक्सक्यूज कभी जीवन में किसी को देना मत किसी भी कास्टिंग डिरेक्टर को मत देना क्योंकि यह आपका काम है यह लाइन आपने चुनी है आपको उस टाइम पे हाजर होना कि हाँ हमें जाना है तो जाना है क्योंकि यह अपना सक्सेस्फुल करियर बनाना चाहते हैं तो आपको जॉइन करना चाहिए एट डेज बॉलिवूड करियर गाड़न्स वरक्शाप